Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। अगर आपका ayushman card नहीं बना है और ख़ास करके आपका ayushman card राशन कार्ड की वजह से नहीं बना है, तो अब आपके लिए बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि बिना राशन कार्ड के भी ayushman card बनाए जाएंगे और इस पर क्या आदेश जारी हुआ है वह आपके लिए जानना ज़रूरी है। जी हाँ साथियों, अगर आपका ayushman card अभी तक नहीं बना है और आपका ayushman card खास करके राशन कार्ड की वजह से रुका हुआ है कि आपके पास राशन कार्ड है या नहीं है, राशन कार्ड में कुछ नाम गलत है या जो भी है, और तो अब आपके लिए बड़ी अच्छी खुशखबरी है, क्योंकि बिना राशन कार्ड के भी ayushman card बनाए जाएंगे। तो यह जो ayushman card बनाए जाएंगे बिना राशन कार्ड के, कहाँ पर बनाए जाएंगे और इसके लिए क्या आदेश जारी हुआ है, सब कुछ जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं कि क्या आदेश जारी हुआ है। लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार ayushman card बनवाने के लिए राशन कार्ड की अनिवार्यता राज्य की एक बड़ी आबादी को मुफ्त इलाज की सुविधा से वंचित कर रही है। यानी कि ayushman card बनवाने के लिए राशन कार्ड ज़रूरी है, तो इसीलिए जो राज्य की एक बड़ी आबादी है उसे मुफ्त इलाज की सुविधा से वंचित कर रही है। राज्य सरकार ने प्रदेश में शत प्रतिशत लोगों के ayushman card बनाने का लक्ष्य तय किया है, पर अब भी बड़ी संख्या में लोगों के पास ayushman card नहीं है, यानी कि ayushman card नहीं बन पाए हैं, जिस पर स्वास्थ्य मंत्री जी ने नाराज़गी व्यक्त की है। स्वास्थ्य मंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि ayushman card बनवाने के लिए राशन कार्ड की अनिवार्यता पर चर्चा हुई। स्वास्थ्य मंत्री ने राशन कार्ड न होने की स्थिति में कोई दूसरा विकल्प पर विचार करने के निर्देश अधिकारियों को दिए हैं। यानी कि जो राज्य के स्वास्थ्य मंत्री हैं उन्होंने जो अधिकारियों से कहा है कि राशन कार्ड के अलावा कोई और, यानी कि कोई दूसरा विकल्प पर जो विचार करने को कहा है, निर्देश इसके दिए हैं। यानी कि अगर किसी के पास राशन कार्ड नहीं है तो कोई दूसरा विकल्प भी होना चाहिए, तो इस पर विचार करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि बीच का कोई विकल्प सुझाए और इस प्रस्ताव को जनहित में के लिए कैबिनेट में लाया जाएगा। उत्तराखंड के स्वास्थ्य मंत्री ने अधिकारियों को 16 से 30 जनवरी तक प्रदेश भर में ayushman card व आभा आईडी बनाने को वृहद अभियान चलाने के निर्देश दिए हैं। यानी कि यह जो मामला हम आपको बता रहे हैं, जानकारी दे रहे हैं, वह उत्तराखंड राज्य सरकार की है। और उत्तराखंड राज्य सरकार के जो स्वास्थ्य मंत्री है उन्होंने कहा है कि 16 से 30 जनवरी तक प्रदेश भर में ayushman card और आभा आईडी बनाने का अभियान तेज किया जाए। उन्होंने कहा है कि 15 जनवरी को सभी रेखीय विभागों की बैठक होगी, जिसमें अभियान की सफलता के लिए रणनीति तय की जाएगी। तो साथियों, अभी इस पर विचार चल रहा है कि अगर आपके पास राशन कार्ड नहीं है तो भी आपका राशन वो ayushman card बनाया जाएगा। और यह जो ayushman card बनाया जाएगा, इसके लिए दूसरा क्या विकल्प है, यानी कि किस और डॉक्यूमेंट के साथ आपका ayushman card बनाया जाएगा। तो अगर आप उत्तराखंड के रहने वाले हैं तो आप अपना ayushman card 16 जनवरी से लेकर के 30 जनवरी तक आ, अपना ayushman card ज़रूर बनवा ले। और अगर राज्य सरकार कोई और नियम लाती है तो आप उसी के आधार पर अपना ayushman card बनवा सकते हैं। लेकिन अगर किसी के पास राशन कार्ड है तो वह राशन कार्ड के ज़रिए ही अपना ayushman card बनवा सकता है। और राशन कार्ड के जो छः यूनिट हैं उसी के आधार पर ayushman card बनाए जा रहे हैं। और जो साठ वर्ष से ऊपर के वृद्ध व्यक्ति हैं उनके लिए भी ayushman card बनाए जा रहे हैं। तो यही थी जानकारी कि कैसे बिना राशन कार्ड के भी ayushman card बनाए जाएंगे। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक शेयर comment ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। ayushman card या तो आप अपने आप ही मोबाइल से बना सकते हैं या फिर सबसे बढ़िया ऑप्शन आपके पास है, आप अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर में जा कर के अपना ayushman card ज़रूर बनवा लें।